दोस्तों, कुछ ही दिन में पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव है। तारीखों का ऐलान भी चुनाव आयोग की ओर से कर दिया गया है। हालाँकि सभी की नजरें उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव पर है, क्योंकि राजनीतिक लिहाज से यूपी बेहद अहम राज्य है। इन सब के बीच नेताओं के इंटरव्यू और उनकी बयानबाजी भी चर्चा में है। ऐसा ही अखिलेश यादव के एक इंटरव्यू के कुछ क्लिप सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं। अखिलेश यादव ने यह इंटरव्यू आज तक की पत्रकार अंजना ओम कश्यप को दिया है। अखिलेश यादव के इस इंटरव्यू का एक क्लिप वायरल है, जिसमें अंजना ओम कश्यप सपा नेता पर अपनी नाराजगी जाहिर करती नजर आ रही है। इस वीडियो के वायरल होने के बाद चारों तरफ अखिलेश यादव की फजीहत हो रही है।
करके आप ईमानदार ईमानदार बार बार बोल रहे हैं, ये कटाक्ष करने की क्या जरूरत है?
मैं कटाक्ष नहीं कर रहा हूँ।
आपको इस मंच से बार बार एक शब्द के जरिए आप क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं?
नहीं नहीं अब
आप एक सम्मानित नेता हैं, मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि आपको ये स्टैंड लेने की क्यों जरूरत आन पड़ी है।
अगर तारीफ भी बुराई लगने लगे तो फिर मैं क्या करूँ बताओ?
इतना नहीं नहीं, आप उसको कटाक्ष की तरह कर रहे हैं।
दरअसल अखिलेश यादव ने कहा कि देश ने ईमानदार पत्रकारों की सूची बनाई है, इसमें आपका भी नाम है। इसे अंजना ओम कश्यप ने कटाक्ष के तौर पर लेते हुए जमकर अखिलेश यादव पर नाराजगी जताई। अंजना ओम कश्यप ने ऐसा हड़काया कि हकलाने लगे अखिलेश यादव।
इसको बर्दाश्त कर लेंगे, ये और लोग होंगे जो सवाल नहीं दूसरों से पूछते होंगे तो इसको स्वीकार लेंगे, लेकिन मैं इसको स्वीकारने को तैयार नहीं हूं। मैंने बड़े संयम के साथ आपकी बात को बार बार सुना, लेकिन अब मुझे लगता है मुझे इंटरवीन करना होगा। आप समाजवादी पार्टी के बड़े नेता हो सकते हैं, लेकिन आपको कोई अधिकार नहीं देता कि आप मेरे ऊपर इस तरह से टिप्पणी करें, कटाक्ष करें। सर, बड़े सम्मान के साथ मैं आपको बोल रही हूँ।
और मेरा भी अधिकार ये है।
और ये करिए, मेरा ये धर्म है कि मैं आपसे सवाल पूछूं, मेरा ये धर्म है मैं बीजेपी से पूछूं, और आप पूछ लीजिए इस मंच से, हम लोग सुबह से सवाल पूछ रहे हैं, पता नहीं क्यों आज आपने मतलब नहीं, मेरी बात खत्म नहीं हुई है, मेरी बात।
अच्छा आपकी बात खत्म हो गई?
इसी इंटरव्यू का एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर वायरल है, जिसमें अखिलेश अपने स्कूल कॉलेज की बात करते नजर आ रहे हैं। इस इंटरव्यू में कानपुर के इत्र कारोबारी पर पड़े छापे का भी अखिलेश यादव ने जिक्र किया है। इंटरव्यू का यह हिस्सा भी सोशल मीडिया पर वायरल है। इसी इंटरव्यू में अखिलेश यादव ने कहा कि अगर भाजपा इस बार यूपी चुनाव की सत्ता में आई तो योगी आदित्यनाथ आगे जाकर भाजपा के प्रधानमंत्री उम्मीदवार बन जाएँगे। अखिलेश ने हालाँकि साथ ही कहा कि भाजपा वाले फिर सोच ले। अखिलेश इस सवाल का जवाब दे रहे थे कि अगर योगी आदित्यनाथ दोबारा सत्ता में आ गए तो क्या होगा, क्योंकि फिर अखिलेश 10 साल यूपी में सत्ता से बाहर रह जाएँगे। इस पर अखिलेश ने कहा तो फिर वे प्रधानमंत्री के दावेदार बन जाएँगे। ऐसे में दोस्तों, आपका इस वीडियो पर क्या कहना है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।